तो हेलो एवरीवन, मैं हूं Arpit from LearnoHub, the free learning platform जहां पे आप सब पढ़ सकते हैं Physics, Chemistry, Maths, Biology for absolutely free at LearnoHub.com। तो अब हम देखेंगे हमारे कुछ और क्वेश्चंस जो हमारे इस चैप्टर के रह गए थे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन इस वीडियो के, ठीक है। चलो उम्मीद है कि आप सब साथ में करेंगे, ठीक है, और करना भी साथ में क्योंकि इसमें बहुत सारे क्या हैं फॉर्मूलेज वगैरह हैं, तो थोड़ा कंफ्यूजिंग है, तो बस साथ में करते चलना। चलो ठीक। अब ये क्या है हमारा पहला क्वेश्चन कौन सा है, वो कह रहा है कि what transition in the hydrogen spectrum would have the same wavelength as the Balmer transition n is equal to 4, ठीक है, और n is equal to 2 of helium spectrum, helium plus मतलब कितना इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, ठीक। तो हीलियम प्लस तुम्हें तो क्या निकालना है, तुम्हें भाई ये बताना है कि इसका जो स्पेक्ट्रम है वो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के लगभग सेम आएगा क्या, ठीक है। देखो यही लिखा है ना कि what transition in the hydrogen spectrum would have same wavelength, same wavelength है कि नहीं, तो हमें ये निकालना है। तो चलो निकाल के देखते हैं हम क्या आता है कि वन अपॉन लैम्डा, हमें पता है one upon lambda is equal to, ये तो पता है ना, चलो ये अपन बहुत टाइम से पढ़ते आ रहे हैं, ये हो गया आर एच, ठीक है, रिडबर्ग कांस्टेंट, ठीक। अब इंटू क्या होता है हमारा Z square, into Z square one upon N one का square minus one upon N two का स्क्वायर, यही होता है, यही होता है ना। तो चलो निकालते हैं, वन अपॉन लैम्डा नहीं पता is equal to R H, ठीक। जेड क्या होता है, एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर यहाँ पे हम किसका निकाल रहे हैं, फॉर हीलियम चल रहा है ये, for helium H E plus, ठीक। एटॉमिक नंबर कितना होता है हीलियम का, टू होता है। अभी प्लस को मत देखो, एटॉमिक नंबर बस पूछा है, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू का स्क्वायर मतलब फोर लिख दूं सीधे, जेड का स्क्वायर मतलब फोर, ठीक है। अब देखो वन अपॉन एन वन कितना दिया तुम्हें, एन वन तुम्हें दिया है कितना टू, कहाँ से आ रहा है, फोर से टू पे आ रहा है, तो एन वन क्या है तुम्हारा, एन वन तो तुम्हारा टू ही है, तो वन अपॉन टू का स्क्वायर मतलब फोर, वन अपॉन टू का स्क्वायर मतलब फोर माइनस वन अपॉन, ठीक है, ये हो जाएगा तुम्हारा फोर का स्क्वायर, ये हो जाएगा फोर का स्क्वायर मतलब सिक्सटीन, समझ गए बात, ठीक है। अब इसका एलसीएम निकालो सीधे सीधे, one upon lambda is equal to R H, ये हो जाएगा फोर, ठीक है। इसका करोगे तो कितना आएगा तुम, ठीक है, इसको तुम सॉल्व करो, ये हो जाएगा तुम्हारा सिक्सटीन, ठीक है, सिक्सटीन फोर, ये हो जाएगा थ्री, Four minus one, four minus one हो जाएगा तुम्हारा थ्री, ठीक। तो ये हो गई तुम्हारी एक, इसको सॉल्व करोगे तो फोर से फोर कैंसिल तो जाएगा थ्री बाय फोर, ये हो जाएगा one upon lambda is equal to R H three by four. तो ये आ गई तुम्हारा एक, ये किसका है, ये आया तुम्हारा एक, किसका, हीलियम का, ठीक, हीलियम का है ये। अब दूसरी बात, दूसरा तुम किसका निकालना है, तो मैं हाइड्रोजन से कंपेयर करना है भाई कितना आएगा। चलो हाइड्रोजन का देखते हैं, सेम फॉर्मूला लगेगा, ठीक है, सेम फॉर्मूला लगेगा, चलो लगाते हैं। देखो हाइड्रोजन के लिए क्या होगा, वन अपॉन, ठीक है, अब हम निकाल रहे हैं फॉर हाइड्रोजन, ठीक है, फॉर हाइड्रोजन, ठीक है ना, तो one upon lambda same R H, ठीक है, अब इंटू जेड स्क्वायर, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना होता है, वन होता है ना, ठीक है, वन का स्क्वायर मतलब वन, तो सीधे नहीं लिख रहा हूँ मैं, ठीक है, मतलब क्या, और नहीं लिख रहा हूँ मैं उसको, वन अपॉन, हमें एन वन एन टू पता ही नहीं, तो एन वन का square minus one upon N two का स्क्वायर, ठीक, एन वन एन टू का स्क्वायर, ठीक है, सीधे सीधे कंपेयर कर दो इसको, इक्वेशन नंबर टू हो गई है, ठीक है, कंपेयर कर दो तो मैं ये लिख सकता हूँ वन अपॉन लैम्डा की जगह लिख सकता हूँ ना three upon four R H, ठीक है, तो मैं लिख रहा हूँ three upon four R H is equal to R H इसका, और ये हो जाएगा वन अपॉन एन वन का square minus one upon N two का स्क्वायर, ठीक है, आर एस से आर एस कैंसिल, ठीक है, जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा तुम्हारा three by four, three by four is equal to one upon N one का square minus one upon N two का स्क्वायर, ठीक, ये आएगा हमारा। अब इसको सॉल्व करोगे तुम आ जाएगा N one is equal to one, ठीक, और तुम्हारा N two is equal to two, समझ गए बात, ठीक है। तो जो तुम्हारा वेवलेंथ बनेगा वो लगभग सेम ही बनेगा, ठीक, क्या वेवलेंथ कह रहा हूँ मैं, सुनो, जो ट्रांजिशन है हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम का, ठीक है, वो क्या होगा, वो सेम होगा वेवलेंथ के, बाल्मर ट्रांजिशन के N is equal to four से जब वो आ रहा है टू पे तो उसकी वेवलेंथ से वो सेम होगा हाइड्रोजन का स्पेक्ट्रा जब बनेगा तो, समझ गए बात, हीलियम की जगह पे अगर हाइड्रोजन का बनेगा तो वो सेम होगा, समझ गए, ये हमारा एक्सप्रेशन आया, वो तो देखा ही हमने, ठीक, समझ गए बात। देखो अब ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि calculate the energy required for this process, तो तुम्हें एनर्जी निकालनी है इस प्रोसेस होने के लिए, ठीक है, कितनी चाहिए, कितनी लग रही है हमें। देखो the ionization energy for H atom मतलब hydrogen atom in ground state is 2.18 into ten to the power minus eighteen J atom inverse, ठीक है, ग्राउंड स्टेट की बात चले मतलब N is equal to one, ठीक। चलो अब फॉर हाइड्रोजन जैसी स्पीसीज के लिए देखो, फॉर हाइड्रोजन, ठीक है, ई क्या होता है हमारा, ई इज इक्वल टू क्या होता है, क्या होता है हमारा two point one eight, two point one eight into ten to the power minus eighteen into Z square upon N square. अब वो बोल रहा है ग्राउंड स्टेट, ठीक, ग्राउंड स्टेट मतलब एन की वैल्यू, एन की वैल्यू हो गई वन, एन की वैल्यू हो गई वन, है ना, ठीक है। तो चलो अब Z क्या होता है, Z होता है तुम्हारा एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर, ठीक, Z होता है एटॉमिक नंबर। और हाइड्रोजन जैसी स्पीसीज के लिए एटॉमिक नंबर क्या होगा भाई, वन होगा। हाइड्रोजन के लिए तो वन ही होगा, हाइड्रोजन के लिए वन होगा ना। तो चलो E इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, E इज इक्वल टू जब दोनों वन है तो ये हो जाएगा two point one eight into ten to the power minus eighteen, ठीक है। अब एनर्जी है तो जूल में आएगा भाई, समझ गए बात। चलो देखो अब फॉर हीलियम जैसा, फॉर हीलियम देखो यहाँ पे हीलियम ही है ना, हीलियम, ठीक है। हीलियम के लिए क्या होगी भाई, E इज इक्वल टू क्या होगा, two point one eight into ten to the power minus eighteen into, अब जो Z है वो एटॉमिक नंबर है, ठीक है, और एटॉमिक नंबर हीलियम के लिए क्या होगा, Z इज इक्वल टू हो जाएगा टू का स्क्वायर मतलब फोर, ठीक है, मतलब फोर। तो चलो जब E की वैल्यू जब तुम सॉल्व करोगे क्या आएगा, eight point seven two into ten to the power minus eighteen joule, समझ गए, ये आएगी तुम्हारी वैल्यू, समझ गए। तो ये हो गई एनर्जी, ये हो गई हाइड्रोजन की, और ये हो गई तुम्हारी किसकी, ये हो गई किसकी, तुम्हारी हीलियम की, समझ गए। फॉर हीलियम है ना ये, फॉर हीलियम और फॉर हाइड्रोजन, ठीक है। चलो अब दूसरा देखते हैं क्या है। देखो अब ये क्या है, तुम्हारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि if the diameter of carbon atom, तुमको क्या दिया, डायमीटर ऑफ कार्बन एटम दिया है तुम्हें, ठीक, क्या है 0.15 नैनोमीटर, ठीक। Calculate the number of carbon atom which can be place side by side. तुम्हें क्या करना है, तुम्हें भाई निकालना है कार्बन एटम, कितने नंबर ऑफ कार्बन एटम होंगे जो साइड बाय साइड तुमने रखे हैं, किसमें, एक स्ट्रेट लाइन में, ठीक, in a straight line across length of scale of length, कितनी दी है तुम्हें, लेंथ दी है तुम्हें 20 सेंटीमीटर लॉन्ग स्केल है, उस तुम्हें साइड बाय साइड कार्बन के एटम रखने हैं। अब तुम्हें कितने एटम तुम रख पाओगे तुम्हें वो निकालना है, कितने एटम तुम प्लेस कर सकते हो तुम्हें वो निकालना है। तो चलो देखते हैं हम, ठीक है। तो इसका एक फॉर्मूला होता है, ठीक है, फॉर्मूला क्या होता है वो देखते हैं हम सबसे पहले कि number of, number of atom, ठीक है, जो कि प्रेजेंट होंगे टोटल उसकी लेंथ पे, कितनी लेंथ है उसकी, टोटल लेंथ अपॉन, ठीक है, ये तो हो गया। अब वो डिपेंड तो इस चीज़ पे भी करेगा ना कि भाई डायामीटर है या नहीं, तो ठीक है, फिर क्या आएगा, डायामीटर ऑफ डायामीटर, और एक डायामीटर पे नहीं, वो पूरे के पूरे डायामीटर पे नहीं करेगा, diameter of one, one atom, हर एक के डायमीटर पे करेगा ना, ऐसा थोड़ी कि एक एटम छोटा है एक एटम बड़ा है, ठीक है। तो भाई वो, अ, जो डायमीटर है वो सेम ही हो, ठीक है, तो तुम वैसे ही प्लेस कर पाओगे। अब एक इतना बड़ा है उसके साइड में तुम छोटा सा रख दो, ठीक है, तो वो तो इफेक्ट करेगा ना एरिया को, समझ गए ना बात, ठीक है। देखो अब number of atom, total length और अपॉन डायमीटर, तो तुम्हारे पास क्या क्या है, तुम्हें निकालना क्या है, देखो तुम्हें निकालना क्या है, डायमीटर तुम्हारे पास गिवन है, डायमीटर क्या है तुम्हारा, डायमीटर है तुम्हारा, डायमीटर तुमको गिवन है, कितना है वो 0.15।
ठीक है। टोटल लेंथ तुम्हारे पास गिवन है, टोटल लेंथ है तुम्हारे पास, टोटल लेंथ कितनी दी है तुमको, टोटल लेंथ दी है तुमको 20 सेंटीमीटर। नंबर ऑफ एटम अब निकालने हैं हमें, नंबर ऑफ एटम निकाल लेंगे, ठीक है। तो मैं अभी number of atom N C लिख रहा हूँ, नंबर ऑफ किसके, कार्बन के एटम, ठीक, N C is equal to, ठीक, टोटल लेंथ कितना है तुम्हारा, टोटल लेंथ तुम्हें दिया है 20 अपॉन, ठीक, 20 अपॉन अभी क्या है, zero point zero point one five diameter तुम्हें गिवन है, ठीक है। अब ये देखो ये नैनोमीटर में है और ये सेंटीमीटर में, ठीक है। तो भाई किसी एक को तो तुम्हें कन्वर्ट करना ही पड़ेगा, किसी एक को तो तुम्हें कन्वर्ट करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो जब सेंटीमीटर को 20 सेंटीमीटर को मैं क्या करूं, नैनोमीटर में कन्वर्ट करूं, ये बड़ी वैल्यू है, छोटी वैल्यू में जाएगी तो क्या आएगा, जो पावर आएगी 10 के ऊपर वो क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी। ये क्या होगा, 20 into ten to the power seven nanometre, ठीक है, 20 into ten to the power seven nanometre. तो यहाँ पे रख दूं मैं 20 into ten to the power seven nanometre. जब इसको सॉल्व करोगे, जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा, N C is equal to one point three three into ten to the power eight, ठीक, atom ten to the power eight atom present है। देखो तो तुम one point three three into ten to the power eight atom को प्लेस कर सकते हो, समझ गए, 20 सेंटीमीटर की लेंथ पर, साइड बाय साइड, समझ गए बात। तो ये आ गया तुम्हारा एटम, ये आ गया तुम्हारा, ठीक। तो मेन ये फॉर्मूला याद रखना, ये फॉर्मूला लगता है, ठीक है, और भी सॉल्व करेंगे तो उसमें भी लगेगा ही लगेगा ये तो, ठीक, आई एम श्योर। चलो अब देखते हैं दूसरा क्या है। चल देखो अब क्या कह रहा है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या कह रहा है देखो कि two into ten to the power eight इतने एटम्स हैं किसके, कार्बन के। अब वो अरेंज है साइड बाय साइड, फिर से वही वाला आ गया, वही कॉन्सेप्ट लगेगा, ठीक है। कैलकुलेट द रेडियस, अब तुम्हें बस ये है कि इधर रेडियस दे दिया है तो तुम्हें तो पता है, चलो बताते हैं क्या। ऑफ एटम तुम्हें कितनी दी है, तुम्हें रेडियस दी है, ठीक है, कितना है लेंथ, तुम्हें टोटल लेंथ दी है 2.4, समझ गए बात। तुम्हें कैलकुलेट करना है रेडियस, ठीक है। इफ द लेंथ, तो अरेंजमेंट कितना है 2.4, तुम्हें टोटल लेंथ दी है। तो चलो याद करो वही फॉर्मूला क्या था, number of atom, number of फिर से atom, number of atom is equal to क्या था, total length, total length, total length upon क्या था, डायामीटर, डायामीटर था, डायामीटर। तो ये बताओ भाई कब से पढ़ते आ रहे हो, टेंथ से, डायामीटर और रेडियस में क्या रिलेशन होता है। देखो डी डायामीटर जो है वो ट्वाइस होता है किसका, रेडियस का, यही होता है ना। तो ठीक है, अब मैं क्या करूंगा, अगर डायामीटर मैं निकाल लूँ तो हाफ कर दूंगा तो रेडियस आ जाएगा, ठीक है। तो चलो डायमीटर निकालते हो, डायमीटर कैसे निकालोगे, डायमीटर हो जाएगा, इसको मैं लिख रहा हूँ डी इज इक्वल टू, ठीक है, ये हो जाएगा टोटल लेंथ, अपॉन ये हो जाएगा क्या, number of, number of atom, carbon के एटम है तो सिर से लिख दे रहा हूँ C, number of N C, ठीक है, सीधे लिख दिया। अब तुम्हारे पास वैल्यू क्या क्या है, टोटल लेंथ है तुम्हारे पास, हाँ दी हुई है, ठीक है, तुम्हारे पास एटम्स हैं, चलो एटम्स भी हैं, तो चलो डायमीटर आ जाएगा तुम्हारा, डायमीटर क्या हो जाएगा तुम्हारा, टोटल लेंथ कितनी है तुम्हारी, two point four, two point four centimetre, ठीक है। अब इधर यूनिट में भी कुछ नहीं है, देखो यहाँ पे सेंटीमीटर है, ये एटम्स है, तो तुम्हें कोई चेंज वगैरह नहीं करना, उधर करना पड़ा, ठीक है। अब देखो डायमीटर तुम्हारे पास नंबर ऑफ है, नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं तुम्हारे पास, two into two into ten to the power eight, ten to the power eight, ये हो गया तुम्हारा, समझ गए, ये आएगा ना तुम्हारा, तो ये कितना हो जाएगा, ये जाएगा तुम्हारा वन पॉइंट टू, टेन को ऊपर ले जाओ क्या जाएगा, डायमीटर आ जाएगा तुम्हारा one point two into ten to the power, ये ऊपर जाएगा तो माइनस एट, तो ये होगा डायमीटर। अब हमें चाहिए था रेडियस, आ गया डायमीटर, तो बस अगर डायमीटर का हाफ कर देंगे तो रेडियस आ जाएगा, तो रेडियस इज इक्वल टू हो जाएगा डी बाई टू, ठीक है। तो चलो रेडियस निकालो, आर इज इक्वल टू क्या होगा, इसका हाफ करोगे तो कितना आएगा, zero point six into ten to the power minus eight, ये आएगा, ठीक है। और आर मतलब रेडियस क्या है, लेंथ है, तो इसका मीटर क्या होगा, इसका होगा यूनिट मीटर, समझ गए, ये होगा तुम्हारी रेडियस। चलो तो तुम्हें कितने रिलेशन पता होने थे, एक तो तुम्हें ये फॉर्मूला पता होना था, ठीक है, और दूसरा रेडियस का फॉर्मूला तुम्हें पहले से पता है, रिलेशन डायमीटर के साथ तुम्हें पहले से पता है, समझ गए। चलो ये हो गया। चलो अब दूसरा देखते हैं क्या है हमारा, the diameter of zinc atom is 2.6 angstrom दी हुई है। कैलकुलेट, कैलकुलेट क्या करना है, एक तो रेडियस, ठीक है, फिर से वही वाला लगा देना, ठीक, radius of zinc atom in picometre, तो तुम्हें पीकोमीटर में क्या करना है, रेडियस फाइंड करनी है। तो सबसे पहले तो क्या दिया है, two point six, two point six angstrom, ये तुम्हें क्या दिया है, diameter, D is equal to तुम्हें दिया है। तो अब रेडियस निकालोगे तो क्या आएगा, आर इज इक्वल टू इसका हाफ कितना होगा, वन पॉइंट थ्री एंगस्ट्रॉम। लेकिन हमें वन पॉइंट थ्री जो एंगस्ट्रॉम है, हमें एंगस्ट्रॉम में नहीं चाहिए, हमें किस में चाहिए, हमें पीकोमीटर में चाहिए। तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा तुम्हारा one point three into ten to the power two picometre. यही होता ना रिलेशन, कन्वर्ट करना है बस हमें, किस पे जाना है, एंगस्ट्रॉम से पीकोमीटर पे। एंगस्ट्रॉम माइनस टेन होता है और पीकोमीटर कितना होता है, माइनस ट्वेल्व होता है, ठीक है, समझ गए बात। तो ये जाएगा तुम्हारा क्या, रेडियस, ये आ गया हमारा रेडियस, यह हो गया हमारा क्या, रेडियस। चलो अब दूसरा हमें क्या देखना है, दूसरा हमें क्या है कि B number of atom present in in a length, ठीक है, इतने centimetre, if zinc atom are arrange side by side length wise. तो फिर से वही फॉर्मूला लगेगा तुम्हारा कि नंबर ऑफ, इस बार किसके एटम है, जिंक के, तो N is equal to Z N लिख रहा हूं मैं, ठीक है, upon total length, total length अपॉन, यही था। अब डायामीटर, डायामीटर है हमारे पास, डायामीटर है, ठीक है, डायामीटर क्या है हमारा 2.6, 2.6 एंगस्ट्रॉम में है ये, ठीक। और लेंथ किसमें दी हुई है हमें, लेंथ दी है क्या हमें, देखो number of atom present, length हमें कितनी दी है, 1.6 सेंटीमीटर, 1.6 सेंटीमीटर, ठीक। तो देखो निकालना क्या है, नंबर ऑफ एटम, चलो निकालते हैं, N Z N is equal to, अब देखो ये सेंटीमीटर में ये एंगस्ट्रॉम में, ठीक है, तो दोनों को हम एक, एक, एक में कन्वर्ट कर लेते हैं। देखो ये हो जाएगा 2.6, 1 एंगस्ट्रॉम इक्वल टू कितने मीटर, ये हो जाएगा ten to the power minus ten metre, तो ये हो गई मीटर में। अब हम ऐसे ही सेंटीमीटर को कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, ये हो जाएगा 1.6 into ten to the power minus two metre, यही होता है ना, ऐसे ही कन्वर्ट करते हैं ना भाई, ऐसे ही कन्वर्ट होता है ना, 1 मीटर इक्वल टू कितना होता है, 100, ठीक है। चलो देखो अब ये क्या हो जाएगा तुम्हारा, ये हो जाएगा तुम्हारा टोटल लेंथ कितनी आई हमारी, 1.6 into ten to the power minus two metre upon ये कितना है हमारा 2.6 into ten to the power minus ten metre, ये हमारा डायमीटर और ये हमारा क्या टोटल लेंथ, ठीक है। तो चलो अब यहाँ से तुम जब निकालोगे number of 6.15 into ten to the power seven metre, हाँ तो कितने एटम्स प्रेजेंट है तुम्हारे, कितने एटम प्रेजेंट है तुम्हारे, 6.15 into ten to the power seven atom present है किसके, जिंक के। तुम उसको ऐसे कर, क्या कर सकते हो, अरेंज साइड बाय साइड ऐसे अरेंज कर सकते हो, समझ गए बात, ठीक है। ये हो गया हमारा थर्टी सेवेंथ। चलो अब दूसरा देखते हैं क्या है हमारा। चलो देखो अब क्या है हमारा कि अ सर्टेन पार्टिकल कैरीज कितना 2.5 into ten to the power minus sixteen coulomb, ठीक है, इतना क्या है स्टैटिक इलेक्ट्रिक चार्ज, एक कोई पार्टिकल है उसके अंदर इतना चार्ज प्रेजेंट है, स्टैटिक इलेक्ट्रिक चार्ज प्रेजेंट है, ठीक। Calculate the number of electron present in it, same he question है, बस इसमें इलेक्ट्रॉन आ गया, एटम्स नहीं है इसमें, सिर्फ आ गया इलेक्ट्रॉन्स। तो हम वैसे ही निकालेंगे मगर कि number of electron is equal to, is equal to total कितने दिए हैं तुम्हें वो निकालने, टोटल, टोटल चार्ज, उसमें क्या था लेंथ था ना, उसमें लेंथ था, इसमें चार्ज हो गया, टोटल चार्ज अपॉन, और नीचे क्या था उसमें diameter, diameter of one atom था ना, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा charge on one atom, charge on one electron, atom नहीं इलेक्ट्रॉन, ठीक है, क्योंकि सिर्फ इलेक्ट्रॉन की बात चले, ठीक है। तो ये हो जाएगा number of electron is equal to total charge upon charge on one electron, ठीक है, ये समझ गए, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज कितना प्रेजेंट होता है, वो होता है 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb, ये पता है ना हमें, ये क्या होता है, एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज इतना प्रेजेंट होता है, है ना, इतना प्रेजेंट होता है। तो अब हमें निकालना क्या है, क्या हमारे पास टोटल चार्ज है क्या, हमारे पास टोटल चार्ज है, ठीक है, चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन हमें पता है, तो हम क्या निकाल सकते हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हम इससे निकाल सकते हैं। तो चलो सीधे सीधे वैल्यू पुट कर देते हैं, क्या आएगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को मैं लिख रहा हूँ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है, N E is equal to total charge, total charge कितना है हमारा two point five, two point five into ten to the power minus sixteen coulomb upon एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर कितना चार्ज है वो है हमारा one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. समझ गए बात, ठीक है। जब इसको सॉल्व करोगे तो आएगा, यह आएगा तुम्हारा वन फाइव सिक्स जीरो कूलम, समझ गए, यह आएगा तुम्हारा वैल्यू कुछ इतनी तुम्हारी वैल्यूज आएगी, मतलब कि तुम्हारा कूलम नहीं आएगा क्योंकि इससे तो कूलम अपन कूलम है तो कूलम से कूलम कैंसिल हो जाएगा, तो नंबर ऑफ एटम कितने होंगे तुम्हारे वन फाइव सिक्स जीरो, समझ गए बात, वन फाइव सिक्स जीरो, ठीक, इतने तुम्हारे पार्टिकल प्रेजेंट हैं, कितने one, one five six zero जिनके ऊपर इतना चार्ज प्रेजेंट है, बस इतना ही जानना था हमें, ठीक। चलो अब दूसरा देखते हैं, हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखो अब हमारा नेक्स्ट क्या कह रहा है कि इन मिलिकन्स एक्सपेरिमेंट, ठीक है, static charge on the oil drops has been obtained by shining x-ray, ठीक है, चलो ये तो एक्सपेरिमेंट के अंदर ही था, ठीक। If the static electric charge on oil is, तो मैं देखो भाई कितना इलेक्ट्रॉन का स्टैटिक चार्ज तुम्हें इतना दिया हुआ है, calculate the number of electron present on it, ठीक है। तो अब ये आ गया चार्ज वाला, अब तुम्हें क्या निकालना है, calculate the number of electron, कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे तुम्हें वो निकालना है, ठीक है। तो देखो टोटल चार्ज कैसे निकालेंगे हम, टोटल चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन, ठीक है, मान लो उसमें कितने प्रेजेंट है, N number of electron present है, ठीक है, उन सब का जो चार्ज होगा वो होगा क्या, टोटल चार्ज, यही होगा ना कि भाई जितने भी इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हैं उन सब का चार्ज को अगर मैं क्या कर दूं, इंटू कर दूं, ठीक है, मल्टीप्लाई कर दूं, तो क्या होगा, वो टोटल चार्ज के, अ, इक्वल होगा ना, समझ गए बात, ठीक है। तो टोटल चार्ज, टोटल चार्ज को मैं लिखता हूँ Q is equal to N into E, ठीक है, टोटल चार्ज क्यू बताता है चार्ज, ठीक है। अब तुम्हें निकालना क्या है, calculate the number of electron, number of electron क्या होगा, एन, ठीक है, तो यहाँ पे क्या आएगा, N is equal to Q upon E, Q upon E, ठीक है। अब टोटल तुम्हें कितना दिया है, देखो तुम्हें दिया है the static electric charge oil drops, तुम्हें टोटल कितना दिया है, तुम्हें जो चार्ज है वो तुम्हें गिवन है, ठीक, चार्ज तुम्हें गिवन है, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा minus one point two eight two into ten to the power minus eighteen coulomb upon एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर कितना चार्ज प्रेजेंट होता है, वो होता है minus one point zero six into एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर कितना चार्ज होता है, वो होता है one point six zero into ten to the power minus nineteen coulomb, ऐसे ही होता है, ठीक है। जब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा तुम्हारा, ये इसको सॉल्व करोगे तो आएगा तुम्हारा एट, बस, क्योंकि ये भी कूलम ये भी कूलम, दोनों दोनों कैंसिल, ठीक है। नंबर ऑफ कितना आएगा तुम्हारे भाई, कितने हैं उसके ऊपर, कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट हैं, 8 इलेक्ट्रॉन उसमें प्रेजेंट है, 8 इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है। समझ गए बात, समझ गए बात, इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, 8 इलेक्ट्रॉन उसमें प्रेजेंट है, ठीक। तो चलो ये वाला हो गया हमारा। चलो अब दूसरा देखते हैं क्या है हमारा। देखो अब हमारा क्या कह रहा है नेक्स्ट वाला कि in Rutherford's experiment generally the thin foil of heavy atom, thin foil of heavy atom like gold, platinum etc has been used to be bombarded by the alpha particle, ठीक है। चलो इसको अभी समझते हैं। If the thin foil is light atom like aluminium वगैरह is used, what difference would be observe. तो क्या होता, क्या डिफरेंस हो सकता था ये बता सकते हो तुम लोग? तो बिल्कुल बता सकते हो, दिमाग लगा थोड़ा सा। यहाँ पे हैवी एटम है और सिर्फ यहाँ पे क्या है, लाइट एटम है, ठीक। तो हुआ क्या था पूरे में, पूरे रदरफोर्ड के में देखो उन्होंने क्या किया था कि एक जो है क्या है तुम्हारी जो फॉइल है उसके ऊपर क्या किया था, बॉम्बार्डिंग करी थी, किसकी, अल्फा पार्टिकल्स की, अल्फा पार्टिकल्स की, ठीक है, यही हुआ था, ठीक है। अब इसको हम इस, कैसे समझते हैं, हम इसको शेल से समझते हैं, ठीक। ऐसा कुछ प्रेजेंट था यहाँ पर, क्या तुम्हारा न्यूक्लियस जो कि हैवी है वो है। अब सुनो क्या किया था उनने, जब अल्फा पार्टिकल को क्या किया था, बॉम्बार्डिंग करी थी, तो उनने देखा कि कुछ जो थे वो तो सीधे निकल गए, जो कुछ जो थे वो तो सीधे निकल गए, ठीक है, ठीक है ना। बहुत सारे जो थे, मतलब कि जो 99% जो थे अल्फा पार्टिकल वो क्या थे, वो सीधे निकल गए, वो पास हो गए सीधे, उनमें कुछ फर्क नहीं देखा। लेकिन उनने एक चीज देखा कि कुछ जो थे वो किसी चीज से टकरा के डेविएट हो रहे थे, ऐसी कुछ था, वो किसी चीज से क्या हो रहा था, जब वो टकरा के क्या हो रहे थे, वो डेविएट हो रहे थे, है ना, उनने ये देखा था। और क्या थे, और, और उन्होंने क्या देखा था, एक तो उन्होंने देखा था कि 99% जो है वो पास हुए, सीधे पूरे पास हो गए, ठीक है। और उन्होंने ये भी बोला कि भाई जो एटम है उसका जो 99% जो पार्ट है, मतलब जो क्या उसके अंदर स्पेस है वो फ्री है, ठीक है, फ्री स्पेस है, ठीक है। दूसरा क्या था कि कुछ हो गए थे डेविएट अपने पाथ से, डेविएट हो गए थे क्या, पाथ से, डाइवर्जन, ठीक है। अब उसके बाद थर्ड क्या देखा था उनने कि भाई कुछ जब उनने क्या किया, जब वो अल्फा पार्टिकल को क्या किया उनने, पास किया, तो सीधे 180 घूम के वापस आ गए अपने जैसे पाथ पे, समझ गए, वो जो जैसे गए वो वैसे वापस आ गए, ऐसे देखा था ना। फिर उनने बोला कि बीच में कुछ ऐसा प्रेजेंट है, न्यूक्लियस प्रेजेंट है, जो क्या कर रहा है, वो ज़्यादा हैवी है, जो अल्फा, जो अल्फा पार्टिकल है, ठीक है, उनको क्या कर रहा है, वो सीधे भेज रहा है, क्या भेज रहा है, उनको सीधे सीधे पाथ को वापस कर रहा है वो, समझ गए ना बात, 180 पे पूरा घुमा दे रहा है, मतलब कुछ ऐसा प्रेजेंट है, हैवी है, और अल्फा पार्टिकल जो कि पॉजिटिव चार्ज है, तो वो किससे डेविएट होगा, वो किससे रिपल होगा, वो भी पॉजिटिव से होगा। तो उन्होंने कहा कि सेंटर पे कुछ तो ऐसा प्रेजेंट है जो कि पॉजिटिव चार्ज का है, जिसके कारण अल्फा पार्टिकल पूरी 180 घूम गई, जैस जिस पाथ से आई थी उसी पाथ से वापस, समझ गए बात, ठीक है। तो ये बताया था उसने तीसरा, ठीक है, 180 घूम गया था, 180 क्या हो गया था, घूम गए थे, वो डाइवर्ट हो गए थे। अब सुनो, ये तो रदरफोर्ड का था। अब मेन जो थी कि भाई हैवी एटम को ही क्यों लिया, हैवी एटम्स वालों को ही क्यों लिया, क्योंकि अगर वो लाइटर वालों को लेता, ठीक है, अगर वो लाइटर वालों को लेता तो जितने हमें क्या दिख रहे हैं, जो भाई ये जो डाइवर्ट हो गए हैं, मान लो ये हमें मिलते ही नहीं, समझ गए। अगर वो होता लाइट, ठीक है, तो अल्फा पार्टिकल सीधे निकल जाता, ठीक है। जो डाइवर्ट हो रहे हैं हमें वो उतनी नहीं मिलती जितनी किसमें मिली है, गोल्ड में मिली है। और जो 180 घूम रही है, हो सकता था कि वो ना घूमती, वो भी वो सिर्फ डाइवर्ट हो जाती, 180 ना घूम के हो सकता वो डाइवर्ट हो जाते, ठीक है। तो हमें पूरा सही से पता नहीं चलता, समझ गए। इसलिए हम किसका यूज़ करते हैं, हम हैवी, हैवी एटम्स का यूज़ करते हैं, ठीक है, जिसके कारण जो अल्फा पार्टिकल है हमें पूरा दिखाए कि भाई ये डाइवर्ट हो रहा है, 180 डिग्री घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है। लेकिन लाइट होता तो ऐसा नहीं मिलता हमें, हो सकता है जितने डाइवर्ट हो रहे हैं वो मिलते ही नहीं हमें, वो मिलते नहीं हमें, पूरी परफेक्ट वैल्यू नहीं पता होती। और फिर हो सकता था कि वो क्या होता कि जो बीच में से जो 180 घूम रहा है वो नहीं घूमता, वो उसको इलेक्ट्रॉन बोल देता क्योंकि वहाँ से वो कुछ प्रेजेंट है, वो डाइवर्ट हो रहा है, समझ गए बात। तो बस इतना ही ध्यान रखना, सिर्फ इतना कि अगर लाइट लेते तो जितना हमें मिलना था, जितनी हमें यील्ड वैल्यू बोल सकते हैं हम, जितनी हमें क्या मिलनी थी, ऑब्जर्व होते हमें, जितना यील्ड नहीं ऑब्जर्व होते, उतना नहीं हो पाता। इसलिए हम हैवी एटम को यूज़ करते हैं, ना कि हम हैवी एटम को यूज़ करते हैं, ना कि हम किसको करते हैं, लाइट एटम्स को यूज़ करते हैं, ठीक है। दोनों के दोनों क्या थिन फॉइल की बात चल रही थी ना, समझ गए बात, ठीक है, समझ गए ना, चलो बहुत सही। तो ये वाली जो वीडियो है इसमें हम कुछ इतने ही क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। अब हम आने वाले वीडियो में इसके थोड़े आगे के और क्वेश्चंस और बच रह गए हैं, ठीक है, और फॉर्मूले के साथ, ठीक है, एकदम पूरा फॉर्मूले लिखवा देंगे, पूरा कितने फॉर्मूले लगे हैं इस चैप्टर में, क्योंकि बहुत सारे फॉर्मूले लग चुके हैं अभी तक, ठीक है। तो चलो अभी के लिए फिनिश करते हैं, ठीक। मैं हूं अर्पित फ्रॉम LearnoHub, फ्री है पर बेस्ट है।